Hello everyone, welcome to my channel. आज मैंने बनाया है poha. Poha समर हो या विंटर हो या रेनी सीजन हो, किसी भी मौसम में पसंद किया जाता है और भारत में हर घर में poha बनता है। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी recipe है। मैंने इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है और पोहे के साथ कड़क वाली चाय ना हो तो मज़ा नहीं आता। उसके साथ हम बनाएँगे कड़क वाली चाय। पहले मैंने लिया है एक पैन पैन को गरम कर लिया है, उसमें दो टीस्पून तेल डाला है, ज़्यादा तेल नहीं लिया है। ज़्यादा और ये मस्टर्ड ऑयल है, ज़्यादा ऑयल तो हेल्दी नहीं होता है। मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है और ओनली टू टीस्पून मस्टर्ड ऑयल को थोड़ा सा गर्म कर लिया है। फिर उससे जब थोड़ा सा धुआँ निकलने लगे, मस्टर्ड ऑयल को अच्छे से गर्म होना चाहिए। फिर मैं थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स और नट्स को उसमें फ्राई कर देती हूँ। बस एक मिनट के लिए सौटे करके निकाल देती हूँ और इसको हम लास्ट में मिलाएँगे। अभी ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिया है काजू, आलमंड्स और रेजिन्स लिया है। तो उसको एक मिनट के लिए बस फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं। आप इसमें मटर और ग्रीन पी जो कि ग्रीन पीच और बादाम जो कि पीनट्स भी मिला सकते हैं। तो अभी मैं ड्राई फ्रूट्स को निकाल ली हूँ। अभी मैं स्प्लटरिंग के लिए डाल रही हूँ इसमें सरसों, जीरा और उड़द दाल। थोड़ी सी ये स्प्लटर होने लगे, फिर मैं मिला रही हूँ इसमें करी लीव्स। करी लीव्स पोहे में तो एकदम मस्ट ज़रूरी ही होती है। तो करी लीव्स डाल दिया है मैंने टेन टू ट्वेल्व लीव्स। और अभी मैं कटे हुए अदरक मिला रही हूँ, कट कटे हुए लहसुन भी मिला लिया है और ग्रीन चिलीज़ भी चॉप करके डाल दिया है और प्याज भी चॉप करके डाल रही हूँ मैं। मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। मैं तो ये जो poha बना रही हूँ दो से तीन लोग खा सकते हैं, ज़्यादा नहीं बना रही हूँ। तो मैंने एक मीडियम साइज़ का ही प्याज लिया है और अभी प्याज को थोड़ा सा भून लेते हैं, ज़्यादा देर नहीं भूनना है, जैसे कि ब्राउन, गोल्डन ब्राउन ये से ज़रूरत नहीं है। अभी मैं मिला रही हूँ इसमें बॉयल्ड चने, जो कि उबले हुए चने मेरे पास थे। मैं एक मुट्ठी भर ही मिला रही हूँ इसमें। इसको थोड़ी देर के लिए स्टर फ्राई करेंगे, उस तेल में फ्राई हो जाएगा, बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा इसका, प्याज के साथ भुन जाएगा तो। इसको मैं लोअर से मीडियम फ्लेम में फ्राई कर रही हूँ। अभी मैंने साइड बाय साइड पोहे को धो लिया है, जो कि चिड़ा को धो लिया है, एकदम से पानी स्ट्रेन कर लिया है अच्छा से। एक ही बार पानी डाल के धोया है, ज़्यादा नहीं, नहीं तो poha चिपक जाएगा। अभी मैंने थोड़ी सी नमक मिला लिया है, हल्दी थोड़ी सी मिला ली है और थोड़ा सा हाफ़ टी से कम जीरा पाउडर मिलाया है और नमक स्वाद अनुसार लिया है अमाउंट के हिसाब से और हल्दी बस चुटकी भर ही मिलाया है। और मैं इसमें मिलाऊँगी थोड़ी सी हाफ़ टी एस पी चाट मसाला। चाट मसाला का स्वाद इसमें बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ा सा मैंने एक चुटकी भर बस रेड मिर्च पाउडर लिया है क्योंकि इसमें तो ग्रीन चिलीज मैंने डाला है, ऊपर से मेरे घर में छोटी सी बच्ची है, वो खाएगी तो वो ज़्यादा तीखा नहीं होना चाहिए, इसलिए मैंने लाल मिर्च का पाउडर ज़्यादा नहीं मिलाया है। अभी चिवड़ा मिक्स मिक्स को मैंने कढ़ाई में, पैन में डाल दिया है और पैन में अभी डाल के उसको अच्छा से मिला लूँगी। चार, तीन से चार मिनट तक उसको सौटे कर लेंगे हाई फ्लेम पे और हमारी poha खिली खिली एकदम से poha बनकर तैयार है। पोहे की कोई भी दाना एक दूसरे से चिपक नहीं रही है, यही सबसे अच्छी बात होती है। और ड्राई फ्रूट्स नट्स जो भी मैंने फ्राई किया है उसको मैंने मिला लिया है और हमारी poha एकदम बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी लगती है ये poha. आप ज़रूर बनाइए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसे बना। पोहे में हम कोई भी वेजिटेबल्स भी मिला सकते हैं, जो कि कलीफ्लावर्स, टोमेटो मिला सकते हैं, कैरेट्स भी मिला सकते हैं और मैक्स बहुत सारी वेज मटर भी मिला सकते हैं। ऐसे सीजनल वेजिटेबल्स मिलाते हैं पोहे में, पर मैंने कोई वेजिटेबल्स नहीं बना मिलाया क्योंकि आ, ये जो poha है ये हर सीजन में बन सकता है। वेजिटेबल्स तो कलीफ्लावर, मटर, गाजर या कोई भी वेजिटेबल कभी घर पे हो या ना हो, उसके लिए वेट वेट करना ज़रूरत नहीं। ऐसे ही सिंपल सा हम घर में बना के खा सकते हैं। तो देखिए मैं हाथ से ही, पैन से ही उसको दिखा रही हूँ। हाथ में लेके poha एकदम से खिली खिली बनी है, एकदम ड्राई है और ये poha गर्मा गर्म ही खाना चाहिए। ठंडी हो जाए तो पोहे की आ, मतलब स्वाद एकदम से ख़राब हो जाती है, वो हार्ड हो जाती है। अभी हम बनाएँगे चाय, कड़क वाली चाय बनाती हूँ मैं। ये चाय में एक secret ingredient है। पहले मैंने ले लिया है एक हाफ कप पानी मिल पानी लिया, टू कप्स ऑफ मिल्क ले रही हूँ जो कि फुल फैट मिल्क नहीं है। टू टी एस पी चाय पत्ती मिलाई है मैंने और टू टी एस पी चाय पत्ती इसलिए मिलाई क्योंकि दो कप चाय बना रही हूँ और मैंने टू कप्स ऑफ मिल्क जो लिया है, थोड़ी सी वो ज़्यादा अच्छा से बॉयल होगी तो चाय का स्वाद ज़्यादा अच्छा से उभर के आएगा। उसमें मैंने आधा ग्रेट करके डाल दिया है। अभी मैंने कुटी हुई इलायची डाल दी है। कुटी हुई इलायची का फ्लेवर ना हो तो चाय बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। पाँच से सात काली मिर्च ले लिया है, उसको कूट के मैंने डाल दिया है चाय में। और अभी मैं डालूँगी इसमें वन टीएसपी चीनी। ज़्यादा चीनी नहीं मिलाती हूँ मैं, बस वन टीएसपी।
अभी मैं मिला रही हूँ लास्ट में एक secret ingredient जो कि है नमक। एक चुटकी नमक अगर ना डालो चाय में तो चाय की जो मीठी स्वाद है वो उभर के नहीं आती। हमेशा चाय या खीर या कोई भी मीठी चीज़ हो उसमें थोड़ी सी नमक अगर डाल देते हैं हम तो मीठापन एकदम से बैलेंस हो जाता है। इसलिए मैंने नमक मिलाया है। मैं हमेशा ही नमक मिलाती हूँ चाय में। अभी चाय उबल रही है, चाय एकदम से बनकर तैयार है। मैं चाय को ज़्यादा देर तक उबालती हूँ ताकि वो एकदम डेंस हो जाए और उसका फ्लेवर एकदम बहुत ही अच्छी आए और एकदम कड़क लगे चाय। अभी चाय एकदम बन चुकी है।
मम्मी मुझे भूख लगी है। मुझे poha खाना है जल्दी से poha.
अब तो पोहे और चाय की खुशबू आ जाए तो सबको भूख लगने लगती है। चलिए मैं प्लेटिंग कर लेती हूँ। गर्मा गर्म चाय और गर्मा गर्म poha बनकर तैयार है। अभी विंटर इवनिंग है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ और कुछ नई बातों के साथ।